khulasa में आपका स्वागत है। आज फिर हम आपको ले चलते हैं एक क्वारंटीन सेंटर पर, जहां का दृश्य हम आपको इसलिए नहीं दिखा सकते हैं कि जो रूल्स हैं यूट्यूब के, उसका वायलेशन हो जाएगा, इसलिए हमने इसको ब्लर कर दिया है। आप लेकिन आपको हम स्टोरी समझाते हैं। ये गया कि इमामगंज प्रखंड के विश्रामपुर पंचायत में बने क्वारंटीन सेंटर पर मचा कोहराम का है। ये जो आप विजुअल देख रहे हैं, यहाँ लाठी चल रहे हैं, डंडे चल रहे हैं और ये सब कुछ वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर यहीं का क्वारंटाइन किया गया एक व्यक्ति ने इसको वायरल कर दिया। दरअसल इमामगंज प्रखंड के विश्रामपुर पंचायत के राजकीय मध्य विद्यालय विश्रामपुर में बने क्वारंटीन सेंटर पर प्रवासी मजदूर खाना खाने को लेकर के आपस में भिड़ गए। बताया जा रहा है कि खाना खाने को लेकर क्वारंटीन सेंटर में रहने वाले प्रवासी आपस में ही एक दूसरे से उलझ गए। पहले एक दूसरे से बात से लड़े, फिर उसके बाद हाथ से लड़े, फिर लात से लड़े और इससे भी जब नहीं माना और मामला नहीं शांत हुआ तो फिर लाठी डंडे से लड़े। प्रवासी मजदूर ही इस पूरे मामले का वीडियो बना लिया और उस वीडियो को उसने सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया है। ये घटना जो है यह 27 मई की बताई जा रही है। हमने इसको ब्लर कर दिया है, इसलिए आपको विजुअल साफ तौर पर तो नहीं दिखेंगे, लेकिन आप देखेंगे कि किस तरह यह विश्रामपुर पंचायत के राजकीय मध्य विद्यालय में जो क्वारंटाइन किए गए लोग हैं वो कैसे रह रहे हैं, कैसे उलझ रहे हैं, कोई सुरक्षा व्यवस्था नहीं। आखिर क्या कर रहा है जिला प्रशासन? किसके भरोसे क्वारंटीन सेंटर चलाया जाता है? क्या ऐसे चलता है क्वारंटीन सेंटर, जहां क्वारंटीन सेंटर का मतलब पिकनिक स्पॉट हो जाए, गुटबंदी हो जाए, आपस में मारपीट हो जाए? गया से यह खबर आपको हम विशेष तौर पर दिखा रहे थे। अजीत कुमार और पंकज कुमार की यह विशेष रिपोर्ट है।